नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने सोमवार को अपने भाषण में बाधा डालते हुए माफी मांगी और कहा कि उन्हें व्हाइट हाउस स्थित कक्ष में जाने की जरूरत है। 80 वर्षीय व्यक्ति इजराइल की स्थिति के बारे में बात कर रहे थे और हमास से उन बंधकों को रिहा करने के लिए कह रहे थे जिन्हें उसने 7 अक्टूबर के हमले के बाद से बंधक बना लिया है। बाइडेन ने गाजा में संघर्ष विराम के आह्वान को बंद कर दिया। उन्होंने कहा कि बंधकों की रिहाई के बाद हम बात करेंगे। राष्ट्रपति हमास के यह कहने के कुछ घंटों बाद बात कर रहे थे कि उसने दो इजरायली बंधकों को रिहा कर दिया है। इस सप्ताह की शुरुआत में एक अमेरिकी मां बेटी को रिहा कर दिया गया था। बाइडेन ने कहा, हमें उन बंधकों को रिहा कराना चाहिए, फिर हम बात करेंगे। हालांकि अपने भाषण के कुछ मिनट बाद डेमोक्रेट ने कहा कि उन्हें स्थिति कक्ष में जाने की जरूरत है, जिससे चिंताएं बढ़ गई। वहीं Situation Room व्हाइट हाउस के भूतल पर एक खुफिया केंद्र है। किसी गंभीर विषय पर नवीनतम जानकारी पर चर्चा करने और संभवतः निर्णय लेने के लिए शीर्ष अधिकारी वहां मिलते हैं। उम्मीद की जा रही थी कि बाइडेन अपने बिडेनोमिक्स एजेंडे पर भी बोलेंगे। उन्होंने कहा, मैं माफी मांगता हूं, मुझे एक अन्य मुद्दे के लिए Situation Room में जाना होगा जिससे मुझे निपटना होगा। इस बीच राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ने संयुक्त राष्ट्र एजेंसियों के संघर्ष विराम के आह्वान के बारे में पूरी बात करते हुए कहा, अभी हम जो चाहते हैं वह यह सुनिश्चित करना है कि इजराइल के पास अपनी रक्षा करने और हमास के पीछे जाने के लिए आवश्यक उपकरण हो और मानवीय सहायता बनी रहे।